दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से। मैं हूं आचार्य के तिवारी। आज बात करेंगे तीसरे भाव का स्वामी लग्न से लेकर अगर बारहवें भाव, भाव में बैठा हुआ है तो आपको किस प्रकार का फल प्रदान करता है। तो बने रहे हमारे साथ और देखते रहें। दोस्तों, कुंडली के तीसरे भाव को पराक्रम भाव कहा जाता है और इस भाव के स्वामी को तृतीयेश कहा जाता है। ज्योतिष में तृतीय भाव पराक्रम, छोटे भाई बहन, गला, कंठ, छोटी दूरी की यात्रा एवं साहस का माना जाता है। जीवन में जो भी प्रयास होता है वह तीसरे भाव से ही देखा जाता है कि जातक कितना प्रयास करेगा। वर्तमान समय में जो भी आउटडोर खेल खेले जाते हैं जिनमें भाग दौड़ करने की जरूरत होती है वह तीसरे भाव से ही देखा जाता है। और इसके साथ ही सोशल मीडिया, चाहे वह यूट्यूब हो, इंस्टाग्राम हो, टिकटॉक हो, या जिनके माध्यम से धन अर्जित किया जाता है वह तीसरे भाव से ही देखा जाता है। तो आइए जानते हैं जन्म कुंडली के अलग अलग भाव में बैठकर तृतीयेश किस प्रकार का फल प्रदान करता है। दोस्तों, तीसरे भाव का स्वामी यदि लग्न भाव में बैठा हुआ है तो इस प्रकार के जातक पराक्रमी होते हैं। ऐसा जातक शरीर से दुर्बल होते हैं एवं यह अपने प्रयासों से अच्छा धन अर्जित करते हैं। ऐसा जातक कुछ क्रोधित होते हैं लेकिन साहसी और बहादुर भी होते हैं। यह बहुत जल्द बीमार पड़ते हैं। तृतीयेश के प्रबल होने की स्थिति में जातक गायक, अभिनेता एवं कलाकार बनता है, लेकिन जातक का स्वभाव से ईर्ष्यालु और क्रोधी भी होता है। अगर तृतीय भाव का स्वामी ग्रह अशुभ हो और वह प्रथम भाव में स्थित हो तो जातक शारीरिक रूप से कमजोर और दुर्बल होते हैं और जातक बहुत जल्दी ही रोगी हो जाता है। दोस्तों, तृतीय भाव को दोस्तों द्वितीय भाव को धन तथा परिवार का भाव माना जाता है। द्वितीय धन भाव एवं कुटुंब का भाव भी कहा जाता है। यदि तृतीय भाव का स्वामी जन्म कुंडली के द्वितीय भाव में उपस्थित हो तो ऐसे जातक का चरित्र निम्न कोटि का होता है। जातक का स्वभाव भी अच्छा नहीं होता। जातक धन संग्रह करने के लिए देह व्यापार जैसे घिनौने कार्य को भी करते हैं। ऐसे जातक अपने जीवन में अधिकतर नाखुश रहा करते हैं। साथ ही तृतीय भाव को प्रयास करने वाला भाव माना जाता है। यदि जातक की जन्म कुंडली में तृतीय भाव का स्वामी तृतीय भाव में ही विद्वान हो तो जातक आनंद पूर्वक अपने जीवन का यापन करता है। उसका अत्यधिक जीवन सुख में कहा जा सकता है। जातक को अपने मित्र और, और अपने संबंधियों का सानिध्य प्राप्त होता है। जातक अपने छोटे भाई बहनों का भरपूर सहयोग प्राप्त होता है। साथ ही तीसरे भाव के स्वामी का तृतीय भाव में ही विद्वान होने से जातक को कोई बड़ा भाई नहीं होता अथवा जातक स्वयं बड़ा भाई होता है। ऐसे जातक की बहनें अधिक हो सकती हैं। दोस्तों, चतुर्थ भाव को सुख भाव माना जाता है। यदि जातक की जन्म कुंडली में तृतीय भाव का अधिपति चतुर्थ भाव में बैठा हो तो ऐसा जातक बहुत धनी होते हैं और अपने जीवन में बहुत खुश होते हैं, जिससे जीवन का भरपूर आनंद उठाते हैं। बुध की स्थिति मजबूत हो तो जातक को जमीन जायदाद का लाभ मिलने का योग बनता है, किंतु यदि तृतीयेश का स्वामी ग्रह अशुभ हो जातक को इसके विपरीत जमीन जायदाद का नुकसान होने की संभावना भी बनी रहती है। जातक को दयाहीन और क्रूर जीवन साथी का साथ मिलता है।
पंचम भाव को त्रिकोण अथवा लक्ष्मी का भाव भी माना गया है। तृतीय भाव का स्वामी पंचम भाव में होने से तथा नवमेश की प्रबल स्थिति होने से जातक बहुत भाग्यशाली और धनी होता है तथा विभिन्न तरह की सुख सुविधाओं से युक्त होता है। जातक को अपने बड़े भाई से बहुत लाभ मिलता है। जातक को कोई सरकारी जॉब मिलने के योग बनते हैं। शिशु की अवस्था में जातक को कोई अमीर परिवार गोद भी ले सकता है। तृतीयेश का स्वामी ग्रह पीड़ित हो और पंचम भाव में है तो ऐसे में जातक वैवाहिक जीवन में संतान संबंधी परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। दोस्तों, अब आइए जानते हैं छठे भाव के बारे में। षष्ठ भाव को शत्रु, कर्ज एवं व्याधियों का भाव माना जाता है। यदि तृतीय भाव का स्वामी जन्म कुंडली के षष्ठ भाव में विद्वान हो तो जातक आगे चलकर खिलाड़ी अथवा पायलट के रूप में अपना जीवन यापन करता है। ऐसे जातक का अनुज सैनिक अथवा चिकित्सक के रूप में अपना करियर चुनता है। तृतीय भाव के स्वामी ग्रह पीड़ित होने एवं वह षष्ठ भाव में स्थित होने पर जातक रिश्वत और अन्य अनैतिक कामों में संलग्न होता है और इसी रूप में उसकी पहचान होती है। जातक के परिवार वाले जातक को पसंद नहीं करते, आए दिन जातक की तबीयत खराब रहा करती है। अगर जातक की जन्म कुंडली में तृतीय भाव का स्वामी सप्तम भाव में प्रबल स्थिति में विद्वान हो तो ऐसे जातक अपने भाइयों के साथ स्नेह होता है। जातक अपने भाइयों के साथ शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करता है। जातक का तृतीय पीड़ित हो और वह सप्तम भाव में विद्वान हो तो जातक का बचपन बहुत दुखमय होता है। ऐसे जातक किसी दर्दनाक घटना का शिकार भी हो सकते हैं। अब जानते हैं अष्टम भाव के बारे में। अष्टम भाव को शुभ भाव नहीं माना जाता। यदि तृतीय भाव का स्वामी जातक की जन्म कुंडली के अष्टम भाव में स्थित हो तो ऐसे में जातक का, जातक के विवाह में बहुत अड़चन आती है, जिससे जातक का विवाह टूट भी सकता है। जातक के ऊपर किसी तरह के मारपीट अथवा हिंसा का आरोप भी लग सकता है। तृतीय पीड़ित होने पर जातक आमतौर पर किसी जानलेवा रोग से ग्रसित रहा करते हैं। जातक के अनुज की असमय छोटी उम्र में ही मृत्यु हो सकती है। दोस्तों, नवम भाव को पूरी कुंडली का सबसे महत्वपूर्ण भाव माना जाता है। यदि तृतीय भाव का स्वामी नवम भाव में विद्वान हो तो जातक का विवाह के बाद का भाग्य चमकता है। जातक के भाई को जमीन के मामले में लाभ मिलेगा, जिससे जातक को भी इसका लाभ प्राप्त होता है। जातक को विदेश यात्रा पर जाने का अवसर मिलने के भी प्रबल योग दिखाई देते हैं। यदि जातक के तृतीय भाव का स्वामी कोई अशुभ ग्रह हो और वह नवम भाव में विद्वान हो तो ऐसे जातक का अपने पिता से थोड़ा मतभेद हो सकता है। अब आइए जानते हैं दसम भाव के बारे में। दसम भाव को कर्म का भाव माना जाता है। यदि जातक की जन्म कुंडली में तृतीय भाव का स्वामी दसम भाव में बैठा हो तो ऐसे जातक को जीवन संगनी बहुत क्रोधी प्रकृति की होती है, लेकिन जातक बहुत चतुर एवं समृद्ध होता है। वह जातक अपने जीवन में पर्याप्त सफलता और समृद्धि प्राप्त करता है। एकादश भाव को लाभ भाव माना जाता है। अगर तृतीय भाव का स्वामी जातक की जन्म कुंडली के एकादश भाव में विद्वान हो तो जातक अपने परिश्रम के बल पर ढेर सारे धन का संग्रह करता है और यश प्राप्त करता है। ऐसे जातक दूसरों के दूसरों के सेवा सेवा करने में रुचि रखने वाले होते हैं, लेकिन जातक का स्वभाव थोड़ा गुस्सैले प्रकृति का होता है। जातक सुंदरता के सब मामले में दिखने में बहुत आकर्षक नहीं होता। अपनी ही गलतियों के कारण जातक धन दौलत खोकर गरीब भी हो सकता है।
दोस्तों, द्वादश भाव को व्यय भाव माना जाता है। यदि तृतीय भाव का स्वामी द्वादश भाव में विद्वान हो तो जातक अपनी ही गलतियों की वजह से धन दौलत खोकर अत्यंत गरीब हो सकता है। ऐसा जातक अंतर्मुखी होने के कारण अकेले रहना पसंद करता है। जातक का भाई अपनी बात पर अडिग रहने वाला एवं जिद्दी प्रकृति का होता है। जातक को अपने भाई तथा बहनों और पिता से विशेष लाभ प्राप्त नहीं हो पाता है। जातक का चरित्र निम्न कोटि का होता है या बहुत चरित्रहीन हो सकता है। तो दोस्तों, ये आप लोगों के लिए जानकारी थी, लेकिन जैसा कि इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया गया है कि आपके तीसरे भाव का स्वामी लग्न से लेकर बारहवें घर में कहीं भी स्थित हो तो किस प्रकार का फल प्रदान करता है। यह फल ग्रहों की दृष्टि की वजह से अलग भी हो सकते हैं। अगर कोई शुभ ग्रह यहाँ पर बैठे हुए ग्रहों को देख लेता है तो इसकी शुभता में और भी ज़्यादा वृद्धि कर देता है, लेकिन शर्त यह है कि आपके तीसरे भाव का स्वामी कोई शुभ ग्रह होना चाहिए। साथ ही वह ग्रह शुभ ग्रह है तो और भी ज़्यादा अच्छा फल देने में सक्षम हो जाता है। तो ही अगर कोई पापी ग्रह आपके तीसरे भाव का स्वामी बनता है और तीसरे ग्रह से संबंध बनाता है और कोई शुभ ग्रह उस ग्रह को देख रहा है तो उसके पाप प्रभाव में कमी कर देता है, तो इस वजह से उसके नतीजों में भी फेरबदल हो सकता है। तो इस जानकारी को आखिरी सत्य मान कर ना चलें। जो भी फल आपको बताए गए हैं वह ज्योतिष के जो भी मर्मज्ञ हैं, जो भी विद्वान हैं, उनके कहे अनुसार ही बताए गए हैं। लेकिन ग्रहों की दृष्टि पड़ने की वजह से और उस ग्रह के साथ बैठने वाले ग्रहों की वजह से भी उस ग्रह में कुछ परिवर्तन देखने को जरूर मिलता है। तो आप भी अपनी जन्म कुंडली खोलिए और खुद ही देखिए कि आपकी जन्म कुंडली में तीसरे भाव का स्वामी किस ग्रह के साथ में बैठा हुआ है और उस पर किस ग्रह की दृष्टि पड़ रही है। उसी प्रकार का फल आपका वह तीसरा भाव का स्वामी ग्रह फल प्रदान करेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी थी, आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।